हम उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर जिले में अभी जेवर तैसील में आए हुए हम जानेगे एक फाउंडेशन का ओफिस है जी वेक्ता फाउंडेशन एक ट्रेस्ट है यह चलाते हैं तो हम जानेगे आजकल ओनलाइन किलास है चल रही है ओनलाइन किलासों में क्य क्या दिक्कते आती हैं क्या ओनलाइन किलासों से शिक्षा सही तरीकी से बच्चों तक पहुंच रही है यह जानने के हम कोशिस करेंगे जी सर आपका नाम क्या है राजैन प्रसाद राइंदर जी यह जो ऑनलाइन जो पदिती चल रही है प्रदाना जया प्राजमित जाले म पढ़े की शुंच रही है क्या बच्चेन की घूंख्चा-घूरा यह जो और जो भी सामक्री आई जाते हैं तो हम दे़र हैं और मोबायल भी अधिकां से जोसिक्ट को जेब में रहते हैं बच्चो से मूबायल देते नहीं है इस वजुसे से जो है ना तु नेटौवर्क से मूबा। चल पा रहे हैं तो वह जो चीज भेज रहे आपका नाम क्या है मैं प्रदान अध्यापक प्रात्मिंग विद्धाले खानपुर्ट तो जो ऑनलाइन यह चल रही है किलास है क्या बच्चों तक सिक्षा वास्ता में पहुंच पा रही है क्या दिक्कत मानते हैं दरशल कुछ गार्जियंज इसे कर पा रहे हैं सो मैंसे 10%, और 90% बच्चों को सिक्षा नहीं मिल पा रही है इसके द्वारा सभी बच्चों को एक समाल रूप से सिक्षा नहीं मिल पा रही है और बेसिक के बच्चे बहुत पिछड़ चुके हैं सिक्षाक्षेद्र में और उनका अभी हमें अफलाइन पढाने का वह प्रस्ताब चल रहा है वह ऑफलाइन पढा रहे हैं सभी बच्चों को आफ लाइन पढारे हैं ब्दला ओनलाइन जो थी पंदिती जो इक्षाकिए वह सक्षेद्र को नहीं है सब्दित्र बच्चे पिछड़ चुके हैं बेसिक के बच्चे बहुत नीचे आ चुके, दो साल में वो पढ़ाय नहीं गए, फश्ट का वालक थर्ड में पहुँच गए, ओनलाइन कोई पढ़ा नहीं, तो इसमें बहुत समस्या है, सम बच्चे पिछड रहे हैं, आपका नाम क्या है, मेरे नाम धर्मेंदर शर्मा है, अज़ा धर्मेंदर जी जो ओनलाइन बच्चो को पढ़ाया जा रहा है, गाओं में, सहर में, हर जगा, इससे आप कितना संतुष्ट मानते हैं, क्या बच्चों तक सिक्चा पहुँच रही है, देखिए जो एजुकेशन पदितियम ने अपनाई गई है, ओनलाइन के माध् बट जहां हम बात करते हैं, ग्रामीर्ड छेतर में, तो वहां पर सबसे पहले नेटवर्क इशू आ जाता है, जिसकी वेए से आधी चीजे प्रॉपर वे में नहीं आ पाती है, और जो भी ऑनलाइन क्लासिस होती है, उसके लिए 4G नेटवर्क चाहिए, और अधर और लैप इस कम्मुनिकेशन होने कारण ग्यान अधूरा रह जाएगा, और वो कहते हैं ना कि अधूरा ग्यान हमेशा दुखदाई रहता है, तो अच्छी मुहीन है, बट इसमें कुछ एरर्स है, सक्सेज नहीं मानते हैं आप, नहीं, सर ये जो ओनलाइन क्लासिस चल रही हैं बच् करती नहीं सफल है, क्यों नहीं, उसका एक रीजन है, अब तक ऑफलाइन बच्चों को समझनी आ रहा है, तो ओलाइन क्या आएगा, गार्जियन्सों को रोजगार अपना चला गया, सब को श्मार्ट फोन देना पढ़ रहा है, ददस 15-15-15 जार का फोन आ रहा है, जिसके घ दीजिया, योगी जी पहल अच्छा हो सकता है उनके अनुसार, बट उसको नीचे फुल्फिल नहीं हो रहा है, कोई विवस्ता नहीं, स्कूलों में कोई विवस्ता नहीं है, सरकारी की बात करें, सरकारी मच्चे क्यों नहीं जारें, उसका एक रीजन है, क्योंकि जब अच्छे और गार्डेंस, अभी जो ऑफ्लाइन भी इसमें ऑनलाइन पढ़ाए गए, कुछ नहीं हुआ, बेरोजगारी और बड़ेगी, जो दसमी और बार मी पास कर दिया गया, CVSC पैटर्न हो, या मादमेक सिक्षा विद्याल हो, सबको पास कर दिया, तो इंटर के बाद लाइन पदे दी, सफल नहीं है, सक्चम नहीं है, इस से बच्चों का नुक्सान नहीं हो रहा है, कोई फादा नहीं हो रहा है, मैं हम वीव सिंग, न्यू मॉर्निंग, जेवर, कौतम बुदनगर